वेलकम, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे मत्स्य का चिन्ह। यह चिन्ह बनता कैसे है? यह चिन्ह कुछ इस प्रकार का बनता है, जिसे शास्त्र में हम मत्स्य का चिन्ह या मीन का चिन्ह भी कहते हैं। इंग्लिश में इसे फिश साइन कहा जाता है। बात करेंगे हम शनि क्षेत्र पर। अक्सर लोगों के इस क्षेत्र पर, इस स्थान पे हमने इस चिन्ह को देखा है और हमारी भाग्य रेखा भी इसी क्षेत्र पर पहुंचती है, जिसे हम शनि का क्षेत्र कहते हैं। शनि को न्याय के देवता माना कहा जाता है, शनि को कर्म का क्षेत्र कहा जाता है और शनि को भाग्य का भी क्षेत्र कहा जाता है। आपके शनि पर्वत पर यदि मत्स्य का चिन्ह इस प्रकार से बनता हो या इससे मिलता जुलता चिन्ह बनता हो, कहने का अर्थ है कि ये जो चिन्ह है इसकी बनावट महत्वपूर्ण होती है कि ये बन कैसा रहा है। हालांकि यहाँ पर कई प्रकार की रेखाएं होती है, परंतु इसका स्पष्ट रूप से बनना ये सबसे अधिक शुभ माना जाता है यदि ये स्पष्ट रूप से बनता है। हालांकि ये चिन्ह कहीं पर भी बने, हथेली के किसी भी स्थान पर यह चिन्ह बनता है, ये ऑलवेज शुभ परिणाम देता है। केवल ये देखना है कहीं ये मत्स्य सीधा बन रहा है या कभी-कभी क्या होता है कि इसका फॉर्मेशन उल्टा होता है, ऐसा इस प्रकार से हो सकता है, अर्थात इसका मुख नीचे की ओर हो और पूंछ ऊपर की ओर, ये उल्टा, ये उल्टा बने या सीधा बने, इतना तो अवश्य है कि ऐसे व्यक्ति के पास धन की कमी लाइफ में नहीं होती, जीवन में धन की कमी होने नहीं देता है। और ये शनि पर बनता है तो इसके विषय में कहा गया है कि ऐसे व्यक्ति बहुत ही अधिक न्यायप्रिय व्यक्ति होते हैं। यदि ये न्यायाधीश बन जाएं, अर्थात जज बन जाएंगे, तो ये बेहद न्यायप्रिय व्यक्ति होंगे। इनको पंच बना दिया जाए या दो व्यक्तियों के बीच में निर्णय की स्थिति इन्हें दे दिया जाए तो ये दूध का दूध और पानी का पानी करने वाले व्यक्ति हैं। बेहद अनुशासित व्यक्ति, नियम और विधि विधान को मानने वाले होते हैं। साथ में ऐसे व्यक्ति का रुझान रहस्यमय विद्या की ओर बहुत अधिक होता है। अच्छे ज्योतिषाचार्य हो सकते हैं, तंत्र मंत्र के ज्ञाता हो सकते हैं, किसी पूजा पाठ वाले गुप्त मंत्र के, तंत्र मंत्र के तांत्रिक भी हो सकते हैं। इन सब विषय में इनका विशेष रुचि होता है। ऐसे लोग छत्तीसवें वर्ष से जीवन में विशेष सफल देखे जाते हैं और व्यवसाय के माध्यम से ये करोड़ों की संपत्ति भी बनाते हैं। साथ में ये मत्स्य दूर के धन को भी दिखलाता है। ऐसे लोगों को धन जो है एक से अधिक स्रोत से धन बनाने वाले व्यक्ति होते हैं, अर्थात इनके धन के जो स्रोत होंगे वो कई होंगे।
अब इसके में देखते हैं कि ये मछली यहाँ पर क्या बताता है। चूंकि ये कर्म का क्षेत्र है तो कर्म से भाग्य का निर्माण, अर्थात कर्म को भाग्य का और भाग्य को कर्म का सपोर्ट मिलता है। ये मत्स्य बता रहा है कि ऐसे लोगों को जो कर्म करेंगे, कर्म को भाग्य का और भाग्य का को कर्म का सपोर्ट मिलता है, तो ऐसे लोग जीवन में अत्यधिक सफल देखे गए हैं, विशेषकर धन के मामले में। परंतु कुछ लोग कहते हैं कि गुरुजी हमारे हथेली में यहाँ पर चिन्ह है, ऐसा कुछ नहीं दिख पड़ता है। कारण क्या है? इस मत्स्य के चिन्ह को कोई चिन्ह यदि इधर से आके काट दे, इधर से काट दे, तो इसके प्रभाव जो है छीन हो जाते हैं और इसके शुभ प्रभाव में काफ़ी कमी हो जाती है। यह चिन्ह उल्टा भी बनता है। इस क्षेत्र पर हमने देखा है कि यह चिन्ह हमने देखा है कि इस प्रकार से बन जाता है, ये इस प्रकार से उल्टा, अर्थात ये मत्स्य का मुख किधर है? नीचे की ओर। तो क्या होगा? धन संपत्ति नहीं होगा? नहीं, धन संपत्ति तो इनके पास होगा, परंतु क्या होगा? धन का संचय करेंगे, धन अनावश्यक रूप से खर्च भी होता चला जाएगा। अर्थात ऐसे व्यक्ति धन जमा भी करेंगे और धन खर्च भी होता रहेगा, ये आना जाना धन का लगा रहेगा।